Hello friends, DK Sinha this side. आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर में चर्चा कर रहे हैं पेटीएम के शेयर के बारे में। इस स्टॉक ने एक मासिव डाउन ट्रेंड मूव दिखाया है। अगर देखा जाए तो कैपिटल में इरोजन आईपीओ के वक्त से ओवर 85% का हुआ है। अब रिसेंट टाइम की बात करें तो आरबीआई ने डायरेक्शन इशू किया कि पेटीएम पेमेंट्स बैंक जो है वो नए कस्टमर को एक्वायर नहीं कर सकता है और इस कारण से स्टॉक में और बड़ी गिरावट दर्ज की। और ये एक्शन आरबीआई ने क्यों लिया? क्योंकि बहुत सारे नोटिसेस के बाद भी जो रेगुलेशन का वायलेशन हो रहा था उसको रोकने के लिए ये किया। तो आरबीआई ने ये जो स्टॉपेज लगाया है, कई बार एक कंपनी के अंदर में सारी चीजें इंप्रूव होने की भी संभावना होती है। तो आज चर्चा का विषय क्या है? पहला ये है दोस्तों कि क्या technical analysis के अनुसार, chart pattern के अनुसार क्या हमें पहले से वार्निंग मिल रही थी ताकि हम इतने बड़े लॉस को अवॉइड कर सके जिनकी भी पोजीशन थी paytm stock में। दूसरी, आगे आने वाले समय में क्या संभावनाएं बनती, क्या इस स्टॉक में हमें अपने वॉच लिस्ट में रख के आगे एक संभावनाएं बन सकती हैं जहां पे एक बड़े रिटर्न की संभावना हो सकती है। तो ये दो टॉपिक के ऊपर में हम चर्चा इस वीडियो में करें। तो ये एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट वीडियो होने जा रहा है, इसे अंत तक जरूर देखिएगा। और उसके बाद आपके ओपिनियन को मैं जानना चाहूंगा कि ये सारा डिस्कशन के बाद आपको क्या लगता है paytm stock के बारे में। तो दोस्तों वीडियो को अभी से लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए नोटिफिकेशन के लिए, ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहे। चलिए इस चर्चा की शुरुआत करते हैं। जब इस तरह के क्राइसिस किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के पास आते हैं तो इस क्राइसिस को कितनी मैच्योरिटी के साथ हैंडल किया जाता है वो किसी भी अच्छी कंपनी के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब क्राइसिस आने के बाद कई बार चीजें इंप्रूव होती हैं, क्योंकि जो भी अभी तक रेगुलेशंस को इग्नोर किया जा रहा था आरबीआई के मेनी नोटिसेस के बाद भी, तो शायद उसके लिए एक एक्शन प्लान बनाया जाए और चीजें इंप्रूव हों और कंपनी का परफॉर्मेंस भी भविष्य में इंप्रूव हो। तो जब इस तरह का क्राइसिस आता है तो कई तरह की रिपोर्ट्स मीडिया में आने लगती है।
पहली एक रिपोर्ट आई कि जियो फाइनेंशियल्स जो है वो प्लान कर रहा है पेटीएम को एक्वायर करना। ऑफ कोर्स बाद में जियो फाइनेंशियल्स के मैनेजमेंट ने इसको डिनाई किया। लेकिन दूसरी न्यूज एक और जो आई, रिपोर्ट हुई मीडिया में, वो थी कि ईडी ने, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने इन्वेस्टिगेट करने के बाद ये पता लगाया कि फेमा के तहत कोई वायलेशन नहीं है पेटीएम। तो ये तो एक पॉजिटिव न्यूज हो गई। तीसरी बात, सीमलेस पेमेंट्स जारी रहे, इसके लिए पेटीएम ने एक्सिस बैंक के साथ में टाई अप किया। तो फिलहाल तो पेटीएम के पास सबसे बड़ा चैलेंज क्या है? रेगुलेटरी कंप्लायंस को स्ट्रीमलाइन करना। तो क्या पेटीएम ने कोई ऐसा एक्शन लिया है जो इस दिशा में वो काम कर रहे हैं? तो उन्होंने थ्री मेंबर्स कमेटी, एक एडवाइजरी पैनल का गठन किया है और वो डायरेक्टली बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के साथ में कंपनी के काम करेंगे और वो एडवाइस करेंगे कि क्या एक्शन लेने चाहिए ताकि ये इशू रिजॉल्व हो सके। तो इस कमेटी का सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट क्या है कि इस कमेटी का चेयरमैन जो है वो मिस्टर दामोदरन है, जो एक रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर हैं और काफी एक्सपीरियंस्ड व्यक्ति हैं। पहले सेबी के चेयरमैन भी रह चुके हैं और कई हाई पावर्ड कमेटी को इन्होंने चेयर किया है भारत सरकार में एंड आरबीआई। दूसरे मेंबर जो हैं कमेटी के, वो भी काफी एक्सपीरियंस चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, मुकुंद मनोहर चिताले। ये प्रेसिडेंट रह चुके हैं इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स। और तीसरे इंपॉर्टेंट मेंबर हैं, वो भी काफी एक्सपीरियंस्ड है, और वो रामचंद्र राजा रमन, जो पहले चेयरमैन का मैनेजिंग डायरेक्टर थे आंध्रा बैंक के। ये एक्सपीरियंस्ड कमेटी है, ये उस दिशा में काम करेगी और एडवाइस करेगी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को पेटीएम के कि कैसे कंप्लायंस एस्पेक्ट को स्ट्रीमलाइन किया जाए। तो ये तो एक पॉजिटिव एक्शन नजर आ रहा है। अगर इन्होंने पूरी स्टडी करके जो एडवाइस किया और पेटीएम के बोर्ड ने उसे इंप्लीमेंट किया, तो मुझे लगता है कि ये क्राइसिस हो सकता है कि टेम्पररी क्राइसिस हो। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं प्राइस चार्ट के ऊपर, और प्राइस चार्ट के ऊपर में चल के पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या चार्ट फॉर्मेशन इस बात की ओर इशारा कर रहे थे कि शायद अब डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न है, हमें निकल जाना चाहिए, या जो लोग इसमें लेके बैठे तो उनका ट्रेलिंग स्टॉप हिट हो जाना।
Willing to succeed in the stock market? Join DK's Diamond Club channel membership for fundamental and technical analysis. Learn strategies and risk management to stay ahead of the curve. Join now and attend our weekly meetings every Sunday.
ये पेटीएम का मंथली प्राइस चार्ट है एनएससी के ऊपर में। दैट इज कंपनी का नाम क्या है, 197 कम्युनिकेशंस लिमिटेड। तो ये इसका प्राइस चार्ट है, मंथली प्राइस चार्ट। इसका आईपीओ जब आया था नवंबर 2021 में, तो इसने ऑल टाइम हाई जिस मंथ में इसकी लिस्टिंग हुई थी उसी समय बनाया था 1955 का। ये ऑल टाइम हाई है पेटीएम के स्टॉक का। ये सिग्निफिकेंट है कि इंडियन स्टॉक मार्केट का ये सबसे बड़ा आईपीओ था। कोल इंडिया लिमिटेड के आईपीओ आने के बाद करीब 10-11 साल के बाद ये आईपीओ आया था और उससे बड़ा आईपीओ था, कोल इंडिया लिमिटेड के आईपीओ से ये बड़ा आईपीओ था। लेकिन ये स्टॉक कंटिन्यूअसली गिरता रहा, कंटिन्यूअसली गिरता रहा, कभी इसने अपॉर्चुनिटी नहीं दी बाइंग की। अब इस जगह पे आने के बाद यहाँ पर देखें तो एक पुल बैक हुआ, एक आशा जगी कि यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, लेकिन यहाँ पर कोई डिसाइसिव मूव नहीं हो रहा था। इसने इन्वर्टेड हैमर का फॉर्मेशन किया और उसके बाद आप देखिए ये स्मॉल बॉडी कैंडलस्टिक पैटर्न बन रहा था और कोई भी रिवर्सल chart pattern नहीं था। और अल्टीमेटली 844.7 पे जाके एक शूटिंग स्टार का फॉर्मेशन हुआ और अगेन वीकनेस आ गई और market structure lower highs and lower lows का बनता चला गया। अब इसके बाद में यहाँ पर एक स्मार्ट पुल बैक है, तो यहाँ लोअर टाइम फ्रेम में जब चलेंगे तो देखेंगे क्या यहाँ पर कोई अपॉर्चुनिटी नजर आ रही थी बाई करने की इस स्टॉक की, क्योंकि हम मार्केट की साइकोलॉजी को समझने की कोशिश कर रहे हैं चार्ट के फॉर्मेशन के अनुसार कि क्या इसने अपॉर्चुनिटी रियली में दी थी या लोगों ने इंपल्सिव बाइंग की थी इस स्टॉक में, जहाँ तक टेक्निकल चार्ट फॉर्मेशन का सवाल है। अब आप देखिए इस स्टॉक को, तो इस स्टॉक में कितना बड़ा ड्रॉडाउन हुआ, ये देखिए ड्रॉडाउन हुआ करीब 83.72%, नियरली 84% का ये ड्रॉडाउन हुआ, क्योंकि इसने ऑल टाइम हाई जो बनाया था 1955 का था और इसने रिसेंट टाइम में जो लो बनाया है 318.05 का इसने लो बनाया। तो काफी बड़ा कैपिटल में इरोजन हुआ था इस स्टॉक में। अब हम लोग कुछ एक रिट्रेसमेंट एनालिसिस करते हैं। तो देखिए मैं इस इंपल्सिव वेव जो नीचे गिरने वाली वेव थी, मेजर वेव थी, इसकी रिट्रेसमेंट एनालिसिस करते हैं। तो यहाँ रिट्रेसमेंट एनालिसिस से क्या पता लगता है कि ये जो पुल बैक हुआ अल्टीमेटली 38.2% रिट्रेसमेंट लेवल से ये प्राइस रिजेक्ट हो गई। इसका मतलब डेरिवेटिव जो था गोल्डन रेशियो का उसके ऊपर भी प्राइस नहीं जा पाई। अगर कोई कैंडल इसके ऊपर में क्लोज हो जाती तो एक संभावना बनती कि प्राइस फिर हजार रुपए के ऊपर जा सकती है और या फिर 1197 जो गोल्डन रेशियो है वहां तक जा सकती है। वह अल्टीमेटली ऐसा नहीं हुआ और प्राइस रिजेक्ट हो गई और शूटिंग स्टार बना। कब बना? अगस्त 2022 में, और फिर कमजोरी आ गई इस स्टॉक में। अब यहाँ पे हम गौर से देखें तो क्या ये करेक्शन रिसेंट टाइम में समाप्त हो गया है? वैसे ये पेटीएम के ऊपर में जो हम वीडियो लेके आपके समक्ष आए हैं ये Part-1 है। क्या इसने टेक्निकल चार्ट फॉर्मेशन के अनुसार निकलने की अपॉर्चुनिटी दी थी कि नहीं दी थी, ये इंडिकेट किया था कि नहीं किया था, क्योंकि प्राइस अल्टीमेटली लीडिंग इंडिकेटर है। Part-2 में हम लेके आएंगे, इसकी ब्रॉड फंडामेंटल्स की चर्चा करेंगे और, अ, टेक्निकल चार्ट फॉर्मेशन के अनुसार, अ, अलर्ट करेंगे चार्ट के ऊपर में सेट, ताकि जब अपॉर्चुनिटी आए तो हम इसको फर्दर एनालिसिस करके डिसीजन ले सकें। अब यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो गिरने वाली इंपल्सिव वेव है, तो ये हम बोल सकते हैं कि अल्टीमेटली आप देखिए ए, बी और ये जो पुल बैक हुआ यहाँ सी, तो इस पुल बैक के बाद में गिरावट हुई है, तो ये क्या करेक्शन की समाप्ति हुई है? तो चलिए इसको एनालाइज करके देखते हैं। तो ये मैं इसको ड्रॉ कर रहा हूं और इसको पुल बैक करके ले जा रहा हूं, ये आप देखिए। तो करेंटली जो है लोअर शेडो तो 127.2% एक्सपेंशन के नीचे गई, बट प्राइस में रिकवरी आने के बाद ये उस लेवल पे ट्रेड हो रहा है। अब सिंस ये महीना समाप्त नहीं हुआ है तो ये कैंडल कहां पे क्लोज होगी ये तो अभी पता नहीं है, तो इसको बाद में रिव्यू करना पड़ेगा। लेकिन अच्छा क्या होता कि ओवर एक्सटेंडेड जो एबीसीडी पैटर्न होता है उसको ये कंप्लीट कर लेता और प्राइस करीब 240 के आसपास गिर जाती, तो एक कॉन्फिडेंस बनता कि अब इसमें इसने ये बॉटम बना लिया है 239, 240 का। अब यहां पर देखिए कि प्राइस इस महीने में अलोन 51% करीब गिर गई है, 50.57% की गिरावट करंट मंथ में नजर आ रही है रिकवरी होने के बाद। और आप यहाँ देखिए एक्सटेंट ऑफ पार्टिसिपेशन बहुत हाई है, वॉल्यूम बहुत ज्यादा नजर आ रहा है। और जब ये बाई I थी, पुल बैक हुआ था, इनसाइड बार बना था, तो वॉल्यूम कम था, बहुत कम था। इसका मतलब बाइंग जब हो रही थी तो एक्सटेंट ऑफ पार्टिसिपेशन नजर नहीं आया। फर्दर क्लोजली हम प्राइस एक्शन को समझने की कोशिश करें तो यहाँ सिग्निफिकेंट बात क्या है कि ये जो प्राइस का रिजेक्शन हुआ 844.7 का, तो ये जो कैंडल बनी, ये वाली कैंडल एक मासिव बुलिश कैंडल थी और ये कैंडल बनी थी आ, जून 2023 में। इसकी क्लोजिंग 844.7 के ऊपर में हुई, लेकिन इसका हाई क्या था 914.95, तो इसका फॉलो थ्रू कई समय तक नहीं हुआ। अल्टीमेटली हम उसमें मल्टीप्लाइंग फैक्टर लगा के एंट्री का डिसीजन लेते, हुआ नहीं। लेकिन उसके बाद आप देखिए फिर यहाँ पर एक बुलिश फ्लैग का ब्रेकआउट हुआ, ये फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ, ये देखिए अच्छा खासा पोल था। तो इस कैंडल में जो ब्रेकआउट हुआ तो फिर आशा जगी कि शायद ये स्टॉक ऊपर जा सकता है अक्टूबर 2023 में। बट इस कैंडल का हाई क्या था 998.3, क्या उसका फॉलो थ्रू हुआ? नहीं हुआ। तो अगर हमने स्ट्रेटजी बनाई होती इसको बाय करने की, तो हमारी एंट्री ही ट्रिगर नहीं हुई। और इसीलिए इस चैनल के जो ट्यूटोरियल सीरीज है जीरो टू हीरो में ये सारी बातें सिखाई गई हैं कि कई बार हम एक बैड ट्रेड को अवॉइड कर सकते हैं। तो अब बढ़ते हैं आगे और वीकली चार्ट में चलते हैं और प्राइस एक्शन को समझते हैं। ये देखिए हम वीकली चार्ट में आ गए। अब वीकली चार्ट में देखिए मासिव डाउन ट्रेंडिंग मूव में था, ये था massive down down trending move में। यहाँ पे इसने डबल बॉटम बनाया, तो आशा जगी कि शायद ट्रेंड रिवर्सल हो रहा है डाउन ट्रेंड के बाद। इसका यहाँ अपेक्स था, ये इसका यहाँ ब्रेकआउट भी हुआ और ये डबल बॉटम का टारगेट को अचीव करने के बाद ये फिर से प्राइस कोलैप्स कर गया और इसने एक नया लो बना लिया। ये जो डबल बॉटम था उसके नीचे में प्राइस चली गई। फिर क्या अपॉर्चुनिटी मिले इसमें बाई करने की? तो यहाँ देखिए प्राइस स्ट्रक्चर को ध्यान से, मार्केट का structure higher highs and higher lows था। क्या यहाँ पे कोई और रिवर्सल chart pattern नजर आ रहा है? तो मैं यहाँ पर रिवर्सल chart pattern खींच के दिखाता हूं। ये आप देखिए, ये रिवर्सल chart pattern था, ये रिवर्सल chart pattern था। यहाँ पे बहुत क्लियर है, मैंने नेकलाइन खींचा है, ये लेफ्ट शोल्डर है, ये हेड का फॉर्मेशन है और ये राइट शोल्डर है, इसका ब्रेकआउट। और ये ब्रेकआउट के बाद अगर हम इसके टारगेट को निकालें, इस इनवर्स हेड एंड शोल्डर के टारगेट को, तो मैं टारगेट को निकालता हूं और पॉइंट ऑफ ब्रेकआउट से इसे प्रोजेक्ट करता हूं। इसने क्या किया, इनवर्स हेड एंड शोल्डर के टारगेट को यहाँ अचीव किया और फिर गिरावट चालू हो गई। तो जब गिरावट यहाँ हो रही थी तो थोड़ा सा प्राइस एक्शन को समझने की कोशिश कीजिए। उसके पहले क्या हुआ था, टारगेट अचीव हुआ तो जो नॉर्मली हम करते हैं 50% क्वांटिटी का प्रॉफिट बुक कर लेते यहाँ पर, जब प्राइस 963 के आसपास में गई थी, क्योंकि इसका टारगेट अचीव हो रहा था तो एक संभावना थी कि करेक्शन हो सकता है। ये तो नहीं मालूम था कि इस तरह से कोलैप्स करेगा, लेकिन ये तो मालूम था कि कहीं ना कहीं करेक्शन की संभावना है। तो चलिए, और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या थी कि ये देखिए कप एंड हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ था, ये हुआ था ब्रेकआउट, और ब्रेकआउट कैंडल का जो हाई था वो क्या था, ये ब्रेकआउट हुआ था, मैं आप प्रिसाइसली बताता हूँ, सिक्सटीन्थ अक्टूबर 2023 वाले वीक में इसका हाई था 998.3, उसका फॉलो थ्रू नहीं हुआ। यानी अगर हम कप एंड हैंडल पैटर्न के अनुसार इसमें एंट्री डालते तो हमारी एंट्री ट्रिगर नहीं होती। और आप देखिए उसके सब्सिक्वेंट वीक में क्या बना, one black crow candle stick pattern बना। अब मैं आपको एक ट्रेंड लाइन खींच के दिखाता हूं। ये ध्यान से देखिए, ये ट्रेंड लाइन को मैंने खींचा। ये ट्रेंड लाइन क्या इंडिकेट करती है? ये ट्रेंड लाइन इंडिकेट करती है मल्टीपल सपोर्ट, और इसे मैं फाइन ट्यून करता हूं। ये देखिए मल्टीपल सपोर्ट को, प्राइस का सपोर्ट, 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 और इसके बाद में इतने दिनों तक प्राइस ने कभी भी इस ट्रेंड लाइन के नीचे ट्रेड नहीं किया। लेकिन यहाँ पे क्या प्राइस एक्शन था कि एब्सोल्युटली प्राइस 920.75 के ऊपर में कई सप्ताह तक क्लोजिंग नहीं दे पा रही। इसका मतलब क्या था, ये नेकलाइन जो थी कप एंड हैंडल पैटर्न का, ये एक रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट कर रही थी। और जैसे ही इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हुआ, तो अगर मान लीजिए किसी ने 50% प्रॉफिट यहां बुक किया है, रिमेनिंग 50% क्वांटिटी का स्टॉप लॉस क्या होता? ऑब्वियसली ये कप एंड हैंडल पैटर्न का जो लोएस्ट पॉइंट है कम से कम यहां रहता। अगर जो अच्छा टेक्निकल एनालिस्ट है तो वो इस जगह पे स्टॉप लॉस को रखता और वो बाहर निकल जाता इसमें से। कब निकलता? जब प्राइस ने 829 के लेवल को तोड़ा था। मतलब टर्मिनल पे हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जो था 829 होना चाहिए था। मान लीजिए वहां भी नहीं है क्योंकि हमने 50% प्रॉफिट बुक किया है, तो ये कप एंड हैंडल का जो लोएस्ट पॉइंट है, ये देखिए ये लोएस्ट पॉइंट है, तो 755 पर तो एग्जिट बनता था। ये देखिए इस जगह पे ये फेलियर ब्रेकआउट था, ये फॉल्स ब्रेकआउट था, ये तो कंफर्म हो गया। आपने अगर जीरो टू हीरो के ट्यूटोरियल से सीखा है तो कैसे फॉल्स ब्रेक, ब्रेकआउट होता है, ये सारी बातें चर्चा की गई हैं। और ये लोएस्ट पॉइंट था, तो यहाँ पर तो कम से कम निकल जाना चाहिए था 755। तो अगर हम 755 में भी 50% में निकलते तो अच्छे खासे प्रॉफिट में रहते, ताकि हम इतने बड़े लॉस को बचा पाते। अब यहाँ पे चलते हैं डेली प्राइस चार्ट में। अब यहाँ पर पहले इस चार्ट में भी देखते हैं कि करंट वीक में एक इनसाइड बार बन रहा है, जिससे ये तो पता लगता है कि डाउनसाइड मोमेंटम का अभाव है, there is a lack of downside momentum, but अभी तक कोई रिवर्सल chart pattern नहीं है। तो कोई भी स्टॉक में जब इस तरह से बाइंग आती है तो बाइंग आने के बाद बहुत डेंजरस सिचुएशन है। ये देखिए प्राइस का रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस था, ब्रेकआउट हुआ और इसका ब्रेकडाउन हो चुका है। तो अपसाइड मूव में ये ट्रेंड लाइन अपने आप में एक बहुत मेजर रेजिस्टेंस के रूप में साबित होगी और ये अपने आप में रेजिस्टेंस है प्राइस एक्शन के अनुसार। ये एंटायर जोन जो है ये रेजिस्टेंस है। तो अभी रिस्क लेने से ठीक नहीं होगा क्योंकि अभी कंफर्मेशन नहीं हुआ है और मल्टीपल रेजिस्टेंस है इसको अपसाइड में। अब डेली चार्ट में चलते हैं, लोग कैसे स्टॉक मार्केट में फंसते हैं। लगातार इसमें लोअर सर्किट लगता रहा। अगर हमने स्टॉप लॉस में 755 पे निकल गए थे तो यहाँ पर आप देखिए इस जगह पे निकल जाते। Of course gap down open हुआ है तो हम आ, जो भी प्राइस मिलती है हम निकल जाते, शायद हमें 755 नहीं मिलता, हम 720, 829 पे निकल पाते। उसके बाद देखिए ये पुल बैक जब हुआ तो पुल बैक की कैंडल को देखिए, बड़ी स्मॉल बॉडी कैंडल थी, कोई प्रॉपर अपसाइड मोमेंटम बिल्कुल नजर नहीं आ रहा था। और प्राइस कहां से रिजेक्ट हुई, ये देखिए, ये जो डबल टॉप था इसका जो नेकलाइन है यहां से प्राइस रिजेक्ट हो गई। और वो कॉन्फ्लुएंस क्या था, एस एम ए 200 का। तो फॉर एग्जाम्पल कोई यहां नहीं निकल पाया तो ये पुल बैक मार्केट हमेशा अपॉर्चुनिटी देता है, majority of the time market opportunity देता है। और पुल बैक होके जब नेकलाइन से प्राइस रिजेक्ट हुई, जो कि कॉन्फ्लुएंस था एस एम ए 200 का, एस एम ए 233 का, तो कम से कम इस जगह पे आपको एक अच्छा भाव मिल जाता और 734, 735 पे हम निकल सकते थे। अब देखिए फिर से वापस दो दिनों तक इसमें अपर सर्किट लगा है। इनफैक्ट देखा जाए तो 20 तारीख को भी सर्किट लगा है फरवरी को, और अपर सर्किट लगा है 19 फरवरी को। अब इस जगह पे बाई करना क्यों रिस्की है? है तो ये मासिव डाउन ट्रेंडिंग मूव में सारे क्रिटिकल मूविंग एवरेजेस का स्लोप डाउनवर्ड है, इसका मतलब short term trend, intermediate trend, long term trend सारे बेरिश। क्या हमें कोई स्टॉक जो मासिव डाउन ट्रेंडिंग में है उसे इस वक्त में बाई करना चाहिए? अभी तो हम लोगों ने फंडामेंटल्स चेक नहीं किए हैं, तो अगला जो पार्ट टू आएगा इसमें, उसमें हम लोग फंडामेंटल्स के बारे में भी बात करेंगे। अब देखिए ये पुल बैक है या ट्रेंड रिवर्सल है, अभी कहना मुश्किल है। प्राइस हमेशा डाउन ट्रेंडिंग मूव के बाद में जब पहली पुल बैक होता है तो वो कभी भी रिलायबल नहीं होता है, और इसी कारण से क्योंकि वो सेल ऑफ हो नहीं होना है, सेल ऑफ होके अब प्राइस इस लेवल को फिर से टेस्ट करेगी जो करीब 318 का लेवल है, और या फिर price inverse head and shoulder बनाएगी, तभी तो जाके रिवर्सल chart pattern बनते हैं। या तो डबल बॉटम बनेगा, प्राइस ऐसे ऊपर जाएगी, करेक्ट होगी, डबल बॉटम बनाएगी, उसका कहीं अपेक्स क्रिएट करेगी, और जब अपेक्स का ब्रेकआउट होगा तब जाके ये कंफर्म होगा कि ट्रेंड का रिवर्सल हो रहा है, क्योंकि रिवर्सल chart pattern का ब्रेकआउट होगा।
अब अभी कहना मुश्किल है कि प्राइस ऐसा भी कर सकती है कि एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर बना सकती है। तो हम इनवर्स हेड एंड शोल्डर आपको ड्रॉ करके दिखाते हैं, इमेजिन करके कि क्या इन पॉसिबिलिटी हो सकती है। ये देखिए प्राइस नीचे गिरी, इसने लेफ्ट शोल्डर अगर ये बना लिया है और ये प्राइस ऊपर गई और ये वर्टिकल फॉल है, फॉर एग्जाम्पल ये हेड इन प्लेस है, तो इसको मैं ऊपर ले जाता हूं, ये आप देखिए तो प्राइस यहाँ पर कहीं जाके रिजेक्ट होगी और फिर ये राइट शोल्डर बनेगा, तब जाके इनवर्स हेड एंड शोल्डर का ब्रेकआउट होगा। दूसरी पॉसिबिलिटी है ये ट्रेंड लाइन जो हमने खींची है, प्राइस इस ट्रेंड लाइन से रिजेक्ट हो और नीचे गिरे और फिर इनवर्स हेड एंड शोल्डर का फॉर्मेशन हो। तो जब तक कोई रिवर्सल chart pattern का ब्रेकआउट नहीं होता है, इस स्टॉक में बाइंग करना उचित नहीं होगा, क्योंकि जब ये अपर सर्किट लग भी रहे हैं तो यहाँ पर देखिए वॉल्यूम अभी बहुत अच्छे से बिल्ड नहीं हुआ है। जब कोई रिवर्सल chart pattern का ब्रेकआउट होगा तो वॉल्यूम का पैटर्न भी हम स्टडी कर सकते हैं और ब्रेकआउट में क्या वॉल्यूम का पैटर्न रहा है, कैरेक्टरिस्टिक्स रही है, इसको भी हम समझ सकते हैं। तो अभी हम लोगों ने पेटीएम के शेयर के ऊपर में technical analysis की, प्राइस एक्शन को समझा और उससे क्या पता लगा कि किसी भी स्टॉक में अगर हम technical analysis प्रॉपर तरीके से करें और अलग-अलग टेक्निकल स्टडीज को अप्लाई करें तो हम मार्केट की साइकोलॉजी को समझ सकते हैं, प्राइस एक्शन को समझ सकते हैं और technical analysis हमें बताती है कब बाई करना, कब सेल करना और रिस्क को मैनेज करने के लिए कितनी क्वांटिटी बाई करना। और ये सारी चीजें जब हम करते हैं और एक प्रॉपर स्ट्रेटजी का निर्माण करते हैं तो डिसास्टर होने से अपने आप को मेजॉरिटी ऑफ द टाइम बचा पाते हैं। बाकी इस चैनल के ऊपर में जीरो टू हीरो का पॉडकास्ट है और उसके माध्यम से आप घर बैठे टेक्निकल स्टडीज के अलग-अलग एस्पेक्ट्स को आप सीख सकते हैं और दक्षता हासिल कर सकते हैं ताकि आप भी technical analysis प्रॉपर तरीके से कर सकें।